कक्षा 7 गणित का पेपर। देखिए पहला क्वेश्चन है, सही विकल्प पर सही चिन्ह लगाना है। त्रिविमीय आकृति शंकु में फलकों की संख्या होती है, तो फलकों की संख्या होती है दो, तो आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पर घ नंबर। साधारण ब्याज एस आई के सूत्र क्या होता है, तो पी गुणे आर गुणे टी बटा सौ, तो है आंसर हो जाएगा आपका ख नंबर। अगला क्वेश्चन देखिए, पचास डिग्री के कोण का पूरक कोण होगा, पूरक कोण होगा तो पचास पूरक कोण का मतलब है कि दो कोणों का योग मिलाकर नब्बे हो, तो पचास में क्या जोड़ेंगे कि नब्बे होगा, तो चालीस, तो आंसर हो जाएगा घ नंबर। दो परिमेय संख्याओं के बीच परिमेय संख्याएं होती है, तो एक भी नहीं, एक होती है, सीमित होती है, असीमित होती है, तो असीमित होता है माने कि अनंत हो सकता है, घ नंबर आंसर। दूसरा क्वेश्चन है, आपको मिलान करना है स्तंभ अ से स्तंभ ब में। क्रमविनीय नियम, तो क्रमविनीय नियम मतलब होता है कि एक दूसरे को उल्टा, जैसे कि जैसे ये आपका माइनस ए है तो उधर हो जाएगा माइनस ए, या बी इधर है तो इधर हो जाएगा, तो पहले को मिला देंगे ख में। योज्य तत्समक नियम, योज्य तत्समक नियम होता है मतलब ए प्लस जीरो इधर ए हो गया, ठीक है। संवरक नियम, संवरक नियम होता है आपका, संवरक नियम मतलब कि जोड़ घटाव कर देना, जैसे कि मान लीजिए आठ है पाँच घटा दिया, यहाँ पाँच आ गया, ठीक है। साहचर्य नियम, साहचर्य नियम होता है जैसे कि A plus B, A plus B bracket में रहता प्लस सी इधर, यहाँ मिस्टेक हो गया है, और फिर ए या बी प्लस सी इधर ब्रैकेट में हो गया, ठीक है, इसे कहते हैं साहचर्य नियम। तीसरा क्वेश्चन देखिए, तीसरा का पहला है, एक सिक्के को एक बार उछालने पर टेल आने की प्रायिकता बताना है। टेल आने की प्रायिकता तो एक बटा दो, एक बटा दो हो जाएगा। दो विषम भिन्नों का गुणनफल गुणा किया जाए तो प्रत्येक भिन्न से क्या होता है, कम या बड़ा, तो बड़ा हो जाएगा। आंकड़े इतना का बहुलक बताना है, तो सबसे अधिक बार इसमें क्या है जी, दो दिख रहा है, तो सबसे अधिक बार दो है तो बहुलक क्या हो जाएगा जी, दो हो जाएगा। एक शतशांक और एक दहाई का गुणनफल जो है क्या होता है, तो दशांक होता है, तो आंसर हो जाएगा आपका दशांक। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार है, बॉक्स में आपको भरना है। त्रिपद व्यंजक का एक उदाहरण देना है। त्रिपद मतलब तीन गो पद, तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं X plus Y plus Z, तीन गो पद हो गया। क्रय मूल्य लेस देन विक्रय मूल्य, तब लाभ बराबर सूत्र लिखना है। तो लाभ बराबर फार्मूला होता है विक्रय मूल्य लाभ बराबर विक्रय मूल्य और माइनस क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अशांत आवर्ती दशमलव संख्या है ये, इतना को सांकेतिक सांकेतिक आवर्ती निरूपित होगा। तो इसको लिख देंगे चौवन बार बार है, चौवन बार बार हो रहा है तो लिख देंगे चार दशमलव दो तीन और पाँच चार लिख के पाँच चार पर बार दे देंगे, ठीक है, सांकेतिक हो जाएगा। एक हेक्टेयर बराबर क्या होता है, तो एक हेक्टेयर बराबर दस हज़ार मीटर स्क्वायर, तो दस हज़ार मीटर स्क्वायर लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये हो गया आपका। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, पाँच पाँच द्विविमीय यानी टू डी आ समतल आकृति या त्रिविमीय आकृति खींचना है। देखिए बताते हैं कैसे खींचेंगे। ये है आपका टू डी आकृति और थ्री डी आकृति, आपको ऐसे आकृति जो है खींचना है। पाँच पाँच आकृति हो गया, ये टू डी है और ये वाला थ्री डी है। अब क्वेश्चन है छः नंबर, चौदह मीटर त्रिज्या वाले एक पहिए को दो सौ चौंसठ मीटर दूरी पर तय करने के लिए कितनी बार घुमाना पड़ेगा? <clears throat> कितनी बार घुमाना पड़ेगा? एक पहिए का परिधि होता है टू पाई आर, चौदह सेंटीमीटर है तो हो गया अट्ठासी मीटर। अट्ठासी मीटर की दूरी एक चक्कर पूरी होती है तो दो सौ चौंसठ मीटर में कितना लगेगा? तो दो सौ चौंसठ में अट्ठासी से भाग दे देंगे तो तीन आंसर आ जाएगा। अब क्वेश्चन है सात नंबर, एक वृत्ताकार घड़ी की मिनट की सुई लंबाई छः सेंटीमीटर है, मिनट की सुई की नोक एक घंटे में कितनी दूरी तय करती है? पाई के मान दिया है। इसको हल करना है, एक्स वाला एक तरफ हो जाता है, बिना एक्स वाला एक तरफ। सात और आठ के आंसर देखिए। सात नंबर, घड़ी वृत्ताकार है, मिनट की सुई छः सेंटीमीटर है, घड़ी की सुई नौ घंटे में एक संपूर्ण चक्कर लगाती है, तो आर हो गया, घड़ी की सुई की लंबाई छः सेंटीमीटर, परिधि निकालेंगे टू पाई आर, तो छः सेंटीमीटर, तो इतना आंसर हो जाएगा। अब इक्वेशन देखिए कैसे बनाना है। यहाँ पर बराबर का चिन्ह है, यहाँ आपका पल यहाँ आपका प्लस है, यहाँ भी प्लस है, हाँ तो एलसीएम ले लिए दो, तो इतना हो गया, इधर एलसीएम ले लिए, फिर आपका जो है एलसीएम लेने के बाद यहाँ इतना आ गया। अब यहाँ पर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर इक्कीस से गुणा होगा, इधर दो से होगा, ठीक है। यहाँ पर मिस्टेक हो गया, तेरह दूना छब्बीस रहेगा ये, ठीक है। अब यहाँ पर हो गया ये इक्कीस एक्स, इक्कीस में इससे के तो इतना हो गया, यहाँ पर इधर आएगा तो छब्बीस एक्स रहेगा, ठीक है। तो हो जाएगा आपका पाँच एक्स, छब्बीस में से आपका इक्कीस जाएगा पाँच एक्स हो जाएगा, इधर जाएगा इतना, तो इतना आ जाएगा आपका।
आठ सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्ताकार कागज़ के टुकड़े चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वाले एक वृत्त से काट कर निकाल दिया जाता है तो कागज़ के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वृत्त की परिधि इतना मीटर लंबे चौदह मीटर चौड़े एक आयतकार परिधि के बराबर है। माने वृत्त की परिधि है और इतना मीटर लंबे और चौड़ाई जो है आयत के परिधि के बराबर है, दोनों को बराबर कर देंगे, ठीक है, तो हमारा आर निकल जाएगा, फिर वृत्त के क्षेत्रफल निकाल लेंगे। वृत्ताकार कागज की त्रिज्या बड़ा आर, छोटे वृत्त का त्रिज्या छोटा आर मान लिया गया, बड़ा आर आठ सेंटीमीटर छोटा आर, तो शेष कागज के शेष भाग का क्षेत्रफल होता है बड़ा पाई आर स्क्वायर माइनस छोटा पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे पाई के मान हो गया तीन दशमलव एक चार आठ, आठ स्क्वायर चार के स्क्वायर, आठ के स्क्वायर चौंसठ हो गया, ये चार के स्क्वायर सोलह, तो अड़तालीस हो गया, गुणा कर दिया, आंसर आ गया आपका ये। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, वृत्त के परिधि बराबर लिखना है आपको, आयत के परिमाप या परिधि एक ही बात है। तो टू पाई आर और two into L plus B होता है, टू पाई आर बराबर two into L plus B इतना हो गया, इससे हमारा आर के मान निकल जाएगा। आ वृत्त के क्षेत्रफल निकालना है तो पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर कर देंगे, पाई हो गया आर के मान चौदह स्क्वायर, चौदह गुणे चौदह सात दूना चौदह, गुणा कर देंगे चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस में बाईस तो छः सौ सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर। इसी तरह से आपको हम और क्वेश्चन बताएंगे अभी अगले वीडियो में, चार से पाँच गो आपको हम वीडियो बनाएंगे, इसी में से आपके परीक्षा में आप लोगों को आएगा। इस वीडियो का आप लोगों से उम्मीद करेंगे अच्छा लगा तो दूसरे के पास भी शेयर करेंगे, अपने दोस्त के पास शेयर करेंगे ताकि वो भी पढ़ सके।